आप देख रहे हैं DD KI PATHSHALA. सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और दबाइए बेल आइकन को ताकि आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से नए वीडियो की जानकारी मिलती रहे।
हेलो my dear student, आज हम English reader class 6 lesson 17 Little Drops of Water, पानी की छोटी छोटी बूंदें का Question answer जानेंगे। आप देख रहे हैं DD KI PATHSHALA, मैं हूं आपका गुरुजी दानेश्वर ध्रुव जी। तो करते हैं क्वेश्चन का आंसर बनाना शुरू जी। तो चलो आ जाओ भाई, class 6 lesson 17 Little Drops of Water का Question answer बनाना प्रारंभ करते हैं। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, बोध के प्रश्न। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब देखो पहला क्वेश्चन दिया गया है, what is the mighty ocean made of, अर्थात विशाल महासागर अर्थात शक्तिशाली महासागर किससे बना है। तो आंसर बनाते हैं, the mighty ocean is made of little drops of water, अर्थात विशाल महासागर पानी की छोटी छोटी बूंदों से बना है। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर बन जाता है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पर, what is the pleasant land made, made of, अर्थात खुशहाल धरती अर्थात खुशहाल भूमि किससे बना है। तो आंसर बनाते हैं, आंसर बनेगा the pleasant land is made of little grains of sand, खुशहाल धरती रेत के छोटे छोटे कणों से बना है। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर बन जाता है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पर, what can make our earth an Eden, हमारी पृथ्वी को ईडन अर्थात स्वर्ग का बगीचा कौन बना सकती है। तो कौन बना सकती है, इसको आंसर में हमें लिखना है। तो आंसर बनेगा little deeds of kindness and little words of love can make our earth an Eden, अर्थात दयालुता के छोटे छोटे कार्य और प्रेम के छोटे छोटे बोल शब्द हमारी धरती को स्वर्ग के बगीचे अर्थात ईडन बना सकती है। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर बन जाता है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पर, what has been compared with the earth, अर्थात पृथ्वी से किसकी तुलना की गई है। तो आंसर बनेगा Eden has been compared with the earth, अर्थात पृथ्वी की तुलना स्वर्ग के बगीचे अर्थात ईडन से की गई है। तो इस तरह से क्वेश्चन 4 का आंसर बन जाता है। अब आ जाते हैं वोकैबुलरी शब्द को शब्द भंडार में, इसमें क्वेश्चन दिया गया है वर्ड बिल्डिंग क्यूब्स अर्थात घनाकार आकृति वाले महल।
उसके बाद दिया है some letters are given in the centre, कुछ अक्षरों को मध्य में दिया गया है। Write the words that end with this letters in the blanks cubes. Cubes means घन, है ना। तो उन शब्दों को लिखिए जिनका अंत घनों में दिए गए अक्षरों से होता है।
कोरा
तो घन में दिया गए उससे होते, मतलब दिए गए अक्षरों से होता है। जैसे देखो इसमें दिया गया पहला क्यूब में टी ई आर और टी ई आर अंत में लगा है देखो वाटर के, तो शुरू में हमने क्या जोड़ दिया, डब्ल्यू ए जोड़ दिया और टी ई आर। तो ऐसे ही हमें और अन्य शब्द बनाना है। तो इसके बाद आंसर बनाना प्रारंभ करते हैं। तो बन जाएगा मास्टर, उसके बाद लेटर, उसके बाद कारपेंटर, उसके बाद ग्रेटर, उसके बाद पेंटर। तो ये पहले वाले क्यूब का बन जाएगा। अब सेकंड वाले क्यूब में आ जाते हैं। बीच में दिया है देखो एंड दिया है और सामने में एच जोड़ दिए तो हैंड बन गया। तो बनाना प्रारंभ करते हैं। हैंड के बाद बन जाएगा band,
grand,
sand, gland and land. तो इस तरह से ये दोनों क्यूब जो है फिल हो जाता है। अब तीसरे क्यूब में आ जाते हैं। सेंटर में देखो ओपी दिया है और वर्ड बना है इसका D R O P, drop बना है। तो ऐसे ही वर्ड हमें बनाना है। तो बनेगा top, prop, shop, cop, crop. तो इस तरह से ये तीसरे नंबर क्यूब्स, क्यूब्स में बन जाएगा। अब आ जाते हैं लास्ट वाले क्यूब्स के समूह में। तो सेंटर में दिया है देखो ए I N और इसका वर्ड क्या बना, रैन बना। तो ऐसे ही और बनाते हैं तो बन जाएगा मैन, ट्रेन, चैन, पैन, गैन। तो इस तरह से वोकैबुलरी के क्वेश्चन का आंसर बन जाता है। अब आ जाते हैं ग्रामर में, व्याकरण में। एक क्वेश्चन दिया गया है, make sentences from the table, अर्थात वाक्य बनाओ।
टेबल से
जो नीचे टेबल दिखाई दे रहा है उन सूची से हमें वाक्य बनाना है। जैसे वन नंबर में दिया है Little Drops of Water, ये ले लेते हैं मान लिया जाए। और सेकंड में दिया है मेक, तो मेक ले लिए, है ना। और इनमें से चयन करना है जो उचित होगा वो। तो Little Drops of Water तो क्या बन जाएगा, द माइटी ओशन, है ना। और लास्ट में दिखे फुल स्टॉप का साइन है तो उसको भी ले लेंगे तब बनेगा। तो आंसर बनाना प्रारंभ करते हैं। तो पहला बन जाएगा little drops of water make the mighty ocean, अर्थात रेत के छोटे छोटे कण शक्तिशाली महासागर का निर्माण करती है। ये पहला बन जाएगा। एंड सेकंड बनेगा देखो Small bricks make a big house, ये बन जाएगा, अर्थात छोटी ईंटों से एक बड़ा घर बनती है, ये बनेगा। तीसरा बनाते हैं, देखो तीसरा पॉइंट में दिया है a number of flowers, a number of flowers make a garland, अर्थात कई फूल मिलकर एक माला बनाती है, ये बन जाएगा। एंड फोर नंबर देखते हैं, little grains of sand make the large desert, अर्थात छोटे छोटे रेत के कण, तो रेत के कणों से विशाल रेगिस्तान बनती है, ये बन जाएगा। एंड पांचवा नंबर देखते हैं, है ना, सिक्सटी सेकंड सेकंड्स लिखा है, तो sixty seconds make a minute, अर्थात साठ सेकंड एक मिनट बनाते हैं, ये बनेगा। और छठवां नंबर देखो, हंड्रेड पैसे लिखा है, तो हंड्रेड पैसे मेक ए रुपी, ये बनेगा, अर्थात सौ पैसे एक रुपया बनाते हैं। एंड लास्ट सेवन नंबर दिया है, देखो, small blades of grass make the bird's nest, make the bird's nest, nest mean घोंसला, है ना, और ब्लेड मीन जो है घास की पत्ती, है ना, तो घास के छोटे छोटे टुकड़ों या पत्तियों से पक्षी का घोंसला बनती है, ये हो जाएगा। तो इस तरह से ग्रामर का क्वेश्चन एक आंसर बन जाता है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन बी पर। Use the following in sentences, अर्थात निम्नांकित को वाक्यों में प्रयोग कीजिए। जैसे दिया है loaves of bread, a bunch of keys, a fleet of sheep sheeps, a herds of cows, ये दिया है। तो पहला बनाना प्रारंभ करते हैं। लोव्स ऑफ ब्रेड अर्थात डबल रोटी के टुकड़े, ये हो जाएगा। तो इसका सेंटेंस बनेगा give me some loaves of bread with butter, अर्थात मुझे मक्खन के साथ कुछ डबल रोटी का टुकड़ा दीजिए या दो, ये बनेगा। सेकंड फ्रेस है देखो, ए बंच ऑफ कीस अर्थात चाबी का गुच्छा, तो इसका सेंटेंस बनेगा leave a bunch of keys on the table, अर्थात चाबियों का गुच्छा टेबल पर छोड़ दीजिए या छोड़ दो, ये बनेगा। थर्ड फ्रेज दिया है देखो, a fleet of ships, fleets means होता है बेड़ा या समूह, अर्थात जहाज़ों का समूह या जहाज़ों का बेड़ा। तो इसका सेंटेंस बनेगा a fleet of ships are going for war, अर्थात जहाज़ों का एक बेड़ा युद्ध के लिए जा रहा है, ये बन जाएगा। अब चौथे नंबर का देखते हैं, ए हर्ड ऑफ काउस अर्थात गायों का झुंड, तो इसका सेंटेंस बनेगा A herd of cows are grazing in Ramu's field, अर्थात गायों का झुंड रामू के खेत में चर रहा है। तो इस तरह से क्वेश्चन बी का आंसर और इस लेसन का भी आंसर बन जाता है। आशा करता हूँ यह वीडियो लेसन आपको अच्छा लगा होगा और अधिक वीडियो की जानकारी के लिए हमारे चैनल DD KI PATHSHALA को सब्सक्राइब कीजिए और दबाइए बेल आइकन को ताकि आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से नए वीडियो की जानकारी मिलती रहे। तो इसी आशा के साथ आज का ऑनलाइन क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय chhattisgarh.